नमस्कार दोस्तों आप सभी का सुवागत है आपने अपने स्टडी चैनल जर्नल स्टडी इजी एंड आइकूरेट में चलते हैं आज के टोपिक पर आज का हमारा टोपिक है इंडिया चाइना रिलेशन एंड कंफिलिक्ट पार्ट वन सबसे पहले दोनों देशों के इतियाज पर एक नजर डालते हैं जैसा कि आप सभी को पता है 15 अगस्त 1947 को माउंट बैटल प्लान के अनुसार बेटिस इंडिया का भारत और पागिस्तान दो देशों में विभाजन हुआ विभाजन के समय हैं जम्मों और कस्मीर एक प्रिंशली स्टेट था जिसमें राजा हरी सिंग सासन करते थे जिनों ने दोनों देशों के साथ स्टैन स्टील आगरिमेंट को साइन किया लेकिन कुछी दिनों के बाद पागिस्तान ने जम्मो कस्मीर को अनेक्स करने के लिए आकर्मन किया जिसके चलते जम्मो कस्मीर के राजा हारी सिंग ने भारत से सायता मांगी और भारत के साथ इंस्टुमेंट ओफ एकसेशन साइन किया और जम्मो एंड कस्मीर भारत का इकेंटिकल पार्ट बना Instrument of Accession साइन करने के बाद भारत ने अपनी भारतिय सेना को जम्मो कस्मीर की सिचोएशन को कंट्रोल करने के लिए बेजा भारतिय सेना और पाकिस्तान के बीच युद्ध चल ही रहा था इसी बीच हमारे डिप्लोमेट्स ने एक सीज़ फायर आग्रिमेंट्स साइन किया जिसके चलते हमने गिलगिट पाल्टिस्तान और आजाद कस्मीर का 28,000 स्कायर माइल्स कायरिया पाकिस्तान के हाथों गवा दिया दूसरी तरफ अगर बात किजाए चाइना की एक अक्तुबर उनिस सो नंचास को चाइनीज रिवल्यूशन के बाद चाइनीज कोमेनिस्ट पार्टी के लेडर माओ जदांग ने प्यूपल रिपब्लिक ऑफ चाइना की स्थापना की दूसरी तरफ नैशनलिस्ट पार्टी के लेडर ने रिपब्लिक ऑफ चाइना जिसे आजम ताइवान के नाम से जानते की स्थापना की दोस्तों देखने वाली बात यहाँ है मैप पर जो आपको यलो कलर का एरिया दिखाई दे रहा है यह है 1969 के मैप के नुशार तिबबत का एरिया है जो 1969 तक भारत और चीन के बीच में एक बफर जोन का काम करता था लेकिन उनिशों नन्चस में प्यूपल लिपब्लिक ऑफ चाइना की स्थापना के बाद चीन ने अपने पोलिशी ओफ एक्सेंशन के नुशार तिबबत पर हमला किया और 1951 में चीन और तिबबत के बीच एक 17 पॉइंट एग्रिमेंट साइन किया गया जिसके चलते तिबबत ने चाइना की सोवरजिनीटी या समप्रभूता को सभिकार किया उसके बाद चीन ने 1951 में जिन जियांग आटोनोमस रीजन के यह चांग से लेकर तिबबत आटोनोमस रीजन के लहाद से तक अपने नेशनल हाईवे जी टूओन नाइन के कंस्ट्रक्शन को स्टार्ट किया इसमें सबसे इंपोर्टेंट बात है थी कि यह चीन का नेशनल हाईवे भारत के लदाख रीजन के अकसाई चिन के इरिया को क्रोश कर रहा था लेकिन भारत तो इसके बारे में पता नहीं था उसके बाद बारत के ततकालिन पदानमतरी पंडित जौारलाल नहरू और चाइनिज प्रेमियर जो एन लाइन के बीच अकसेतर में सांती भाली के लिए और दोनों देशों के बाईलेटरल लेसन को इंप्रोव करने के लिए पंसिल आग्रिमेंट पर साइन किया गया और भारत की दरफ से हिंदी चिनी भाई भाई के स्लोगन को बहुत परमोट किया गया उसके बाद दोस्तों जानते हैं कुछ लाइन के बारे में जिसके जलते आजकल बहुत सारे बोर्डर डिस्प्यूट देखने को मिल रहे हैं सबसे पहली लाइन बलैक डोटे लाइन जो आपको इस मैप में सबसे उपर दिखाई दे रही है इस लाइन का नाम है जोनसन लाइन जोनसन लाइन को 1865 में ब्रिटिश इस्ट इंडिया कंपनी के सर्वेफ इंडिया में काम करने वाले एक सर्वेट डबलु ए जोनसन ने भारत चीन और तिबबत की सहमती पर परदर्शित किया था और चीन इस लाइन को 1899 तक मानता था दूसरी लाइन जो आपको ग्रीन कलर की लाइन दिखाई दे रही है वह है मेकटने मैकडोनाल्ड लाइन जिसे 1899 में चीन के एगरिमेंट पर रस्या के दुआब में आके ब्रीटिक्स इस्ट इंडिया कंपनी में सर्विकार किया दूस्तों उसके बाद जो ये ब्लू कलर के आपको लाइन दिखाई दे रही है ये 1969 के बाद चाइना के एगरेसिन के बाद की चाइनिज ट्रूप्स की लाइन है जो भारत पर उनके वार की तियारी को दरसाती है और उसके बाद 1962 वार के बाद भारत और चीन के बीच ये कलर लाइन लाइन और फैक्च्छल कंट्रोल का काम करती है और इसी कलर लाइन के आस पास ये जो आप गालवन वैली और तसायंग पोले कारिया देख रहे हैं इसके इर्द गिर्द आज के समया में बहुत सारे मिल्ट्री डिस्प्यूट्स और कंट्रिक्ट्स हो रहे है उसके बाद दोस्तों बात करते हैं 1962 वार की इसे पहले 1959 के लाइन से रविलिशन को जाना बहुत जरूरी है 1959 में तिबबत के लोगों ने लहासा में चाइनीज आर्मी के खिलाब एक विद्रो सुरू किया जिसके चलते तिबबत के लीडर दलाई लामा ने भारत में सरन ली और उसके बाद चीन टिबबत पर अपने कंट्रोल को लेकर भारत को सबसे बड़ा खत्रा मानने लगा उसके बाद दोनों देशों के बीच वारियस कंफ्लिक्ट और मिल्टरी डिस्प्यूट सुरू हुए जिनका रिजल्ट हमें 1962 में 20 जुलाई को इंडो चीन वार के रूप में देखने को मिला 20 जुलाई 1962 को चाइना की प्यूपल लिवेशन आर्मी ने तीनों फरंट लद्दाग उत्राखंड शीकिम और नोर्थ वेस्ट में और नाचल परदेश के एरिया पर एक साथ वार किया लेकिन हम चाइना पर बहुत ट्रश्ट करते थे और हमारे डिप्लोमेट्स इस बात को कभी सविकार भी नहीं करते थे जिसके चलते हमने सिर्फ एरिया और कंफ्लिक्ट में अपनी एक दो डिविजिन को ही तनात किया था लेकिन महाविर चक्कर राइफल में जस्वन सिंग्रावत जैसे लोगों के सैक्रिफाइज के बाद भी 1962 का वार भार थार गया लेकिन इस वार के हारने के बहुत सारे मुख्यकान थे सबसे पहला मुख्यकान हमारी आर्मी इस वार के लिए कभी तियार नहीं थी और हमारे डिप्लोमेट्स ने इस वार पर कभी विश्वास भी नहीं किया दूरी चीज हम अपने फोरवर्ट टूप्स को कभी लोजिस्टिक्स स्प्लाई प्रोवाइड नहीं करा पाए और हमारे डिप्लोमेट्स और डिफेंस एक्सपर्ट्स ने अभी भारतिया और इशना के यूज़ के बारे में सोचा ही नहीं इसमें सबसे मुख्याकान रहा हमारे उस समय के तत्कालिन डिफेंस मिनिस्टर वी के कृष्णन मैनन और उस समय के चीवो फार मिश्टाप जनल वी के थी मया के बीच के खटास जिसके चलते भारत को या यूद हारना पड़ा लेकिन दोस्तों बात करते हैं उस यूद की या उस लडाई की जिसके बारे में चाटना में तो सब लोग जानते हैं लेकिन भारत के और इतियास के पन्नों में इस यूद को बहुत कम लोगों के द्वारा जाना गया। यह बात है नाथूला की जो इंडिया, भुटान और चीन के प्राइज जंक्शन के पास एक पास है। 11 सितंबर 1966 को जब भारत के कुछ इंजिनियर्स और सेना के जवान नाथूला से लेकर सेबूला के बीच डिस्प्यूर्स और कंफ्लिक्स तो ख़तम करने के लिए वायर फैंसिंग का काम कर रहे थे। लेकिन इसी बीच चाइने के कुछ डिपलोमेट्स और आर्मी के ओफिसर्स ने इस बात का विरोध किया। लेकिन इंडियन आर्मी के नाम आनने के बाद चाइना ने MMG और हैवी फारिंग का प्रियोप किया। जिसके चलते आने वाले पांस दिन में इंडियना आर्मी ने वो जवाब दिया जिसको चाइना आज तक नहीं बुला पाया और इंडियना आर्मी ने चाइना के कम से कम चारसो जवान और दस से बारा बंकर को तबाह कर दिया और चाइना नाथूला के एरिया से 3-4 किलोमेटर पीछे हटने पर राजी हुआ और सीज फायर के लिए रिक्वेस्ट किया उसी के कुछ दिन बाद 1 अक्तूबर 1966 को नाथूला के पासी 14 में क्लैसेज हुए लेकिन शाम होते होते भारतिया सेना ने चीनी सेना को सीज फायर की रिक्वेस्ट के लिए मजबूर कर दिया उसके बाद चाइना को पता लग गया कि भारत के साथ फेस टू फेस का भी लड़ाई अब जीत भी नहीं सकता उसके बाद दोस्तों बात करते हैं 1971 की जब भारत ने USSR के साथ एक ट्रीटी साइन की जिस ट्रीटी का नाम था Treaty of Peace, Friendship and Corporation लेकिन उसे बीच 1971 के इंडो पाक वार में चाइना ने पागिस्तान को खुल के स्पोर्ट किया दोस्तो 1977 में मुराजी देशाई के नेतरितों में जन्ता अलाइंस की सरकार आती है और उस टेम के हमारे External Affairs Minister अटल बिहारी बाजबे चाइना की विजिट पर जाते हैं इस विजिट को भार चिन के बाइलेटर रिलेसंस और बोड़ी डिस्प्यूट में बहुत बड़े इंप्रूव्मेंट के रूप में जाना गया लेकिन उसके दो साल बाद प्यूपल डिपबलिक और चाइना के Foreign Minister 1981 में इंडिया की विजिट पर आते हैं लेकिन लगबग 20 साल, 1966 के क्लासिज के लगबग 20 साल के बाद सुम्दरंग चू वैली में चाइना अपने सेमी परमाने श्टक्टर बनाना शुरू कर देता है दोस्तों यह आप देख सकते हैं सुम्दरंग चू वैली तो वाँ के North का यहाँ अरिया आउनाचल परदेश और North East के अरिया पर बहुत स्ट्राइजिविक और इंपोर्टांस रखता है यहां से आउनाचल परदेश के पूरे अरिया पर कंट्रोल किया जा सकता है लेकिन इसके जवाब में हमारे तत्कालिन चीफ उपार्मी स्टाफ जनरल केश उंदर जी और हमारे प्राइम मिनिस्ट राजी उगांदी ने एक उप्रेशन को अंजाम दिया इस उप्रेशन का नाम था उप्रेशन फालकन इस उप्रेशन के तहट मी-26 हेलिकॉप्टर की साय ता से हमारी ब्रिगेड ओफ टूप्स को मिनिममम टाइम में एरिया उप कंफ्लिक्ट में डिप्लोई किया गया और दोनों आर्मी आमने सामने हुई लेकिन गनिमत रही दोनों की तरफ से फाइरिंग नहीं हुई और कोई कैजॉल्टी भी नहीं हुई और चाइना ने राजिव गांदी जो दिसंबर 98 में बीजिंग में बाइलेटरल लेशन में इंप्रूमेंट के लिए बोर्डरी डिश्प्यूट्स के सोल के लिए एक महत्तपुन मीटिंग पर गए थे इसी मीटिंग के तहट भारत और चीन जॉइंट वर्किंग ग्रूप और जॉइंट वर्किंग ग्रूप की छे राउंड की मीटिंग के बाद 1993 में 7 सितंबर 1993 को दोने देशों के बीच एक एक एग्रिमेंट साइन किया गा जिस एग्रिमेंट का नाइम था एग्रिमेंट ओन मैंटेनेंच और पीस और ट्रेंक्विलिटी अलोंग लाइन ओफ एक्चुल कंट् साथ अपनी सेना को कम करने का परियास करेंगे और जिके पॉइंट आठ में कहा गया था भारत और चीन जॉइंट वर्किंग ग्रूप में अपने बाउंडरी डिस्प्यूट को सुलजाने के लिए डिप्लोमेटिक और मिल्टरी अक्सपर्ट को पॉइंट करेंगे इसके सा जॉइंट वर्किंग ग्रूप की आगे की मीटिंग्स के बाद 29 नॉमबर 1996 को एक बहुत ही मैतपून आग्रिमेंट साइन किया गया जिसको यूएंट पी स्कीपर की साइट पर आप देख सकते हैं इस आग्रिमेंट के नुसार दोनों ने अपने म्यूच्वल कॉन्फिडे और ट्रांस्पिरन्स को मिल्टरी की फिल्ड और wow े के बढ़ाने के लिए काम करने पर खैम्ती जताई यह 11 नुसार आग्रिमेंट üz梦 यह अग्रिमेंटही डीमेंट में मिल्टरी की फिल्ड में शुधार लाने का अक प्रियास था आ आर् Landes 3 आपके लिए मैंने यहां प सुधार लाने का एक प्रियास था Article 3 आपके लिए मैंने यहाँ पर लगाया इसके Article 3 के Point 1 में कहा गया था कि दोनों देश अपने Mutually Agreed Geographical Zones along the Line of Actual Control अपने Military Troops को कम करेंगे Point 2 में कहा गया था Along the LOC Within Mutually Agreed Geographical Zones, दोनों देश अपने Combat Tanks, Infantry Combat Vehicles, Guns like Hovitser Motor with 120 mm or Weager Caliber, Surface to Surface Missiles और Surface to Air Missiles और Any Other System of Weapons दोनों देश कम करेंगे उसके Point 3 में कहा गया दोनों देश अपने कम किये गए Military Forces और Armaments का Data एक दूसरे के साथ Share करेंगे ताकि दोनों देशों के बीच Transparency बनी रहे उसके बाद दोस्तों 1998 में अपने लुक्रियर प्रिक्सन Operation सकती के बाद हमारे तत्कालिन डिफेंस मिनिस्टर जोर्ज फर्नांडीज ने एक स्टेटमेंट दी थी जिसमें उन्होंने कहा चाइना इजोर नमबर वन थ्रीट जिसके बाद भारत और चींज के रिष्टों में थोड़ी खटास आई और पाकिस्तान ने 1999 के कारगिलवार में पाकिस्तान को खुल के स्पोर्ट किया लेकिन 2004 में दोनों देशों ने नाथुला और जालेप लागे थरू ट्रेड करने पर सहमती जताई जिसमें दोने देशों के ट्रेड डिलेशन में बहुत इंप्रूमेंट आया और पहली बार इतियास में दोने देशों के ट्रेड US 10 बिलिएन डोलर को क्रोस किया जो एक इतियासिक जन्द एक इतियासिक संख्या है इसके चलते 11 अप्रेल 2005 को इंडिया और चाइना एक और अग्रिमेंट पर साइन करते हैं जिसको दोनों देशों के नेशनल सिक्योर्टी अड्वाइजर्स के द्वारा साइन किया गया और 11 अप्रेल 2005 को इसको प्रोमगुलेट किया गया जिसका नाम था इंडिया और चाइना के बाउंडरिक वैक्शन को सुल जाने पर कारिया करेंगे इसके 11 प्रोमगुलेट के आर्टिकल 1 में कहा गया था भारत और चीन का बोडर डिस्प्यूट कभी भारत और चीन के और आर्टिकल 2 में कहा गया था दोनों देश पंचिल्क साइन के गएसी दान्त पर कारिया करेंगे और अपने बोडर डिस्प्यूट को पोलिटिकल और मिल्टरी के दृष्टिकोंड से सुल जाएंगे और जिसके आर्टिकल 10 में कहा गया भारत और चीन अपने स्पेशल लिपर्जेंटेटिव को सीविल, मिल्टरी, सर्वेयर अप्वाइंट करेंगे जो आने वाले दिनों में अपने बोडरी डिस्प्यूट को पूरी तरह सुल जाने पर कारिया करेंगे दोस्तो आशा करता हूँ आप सभी को समझाया होगा और आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी दोस्तो हम आपके लिए किसी भी करेंट अफेर टोपिक या किसी भी UPSC, PCS, Railway और SSC प्रेस्पेक्टिव से किसी भी इंपोर्टन टोपिक की फुल डिटेल वीडियो एक ही वीडियो में हम आपको प्रवाइड कराते रहेंगे प्लीज लाइक, सब्क्राइब, सेयर और प्लीज कमेंट जय हिन, जय बार्द